आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए janmashtami पर बनाई जाने वाली Panjiri की रेसिपी। आज हम आटे की Panjiri बनाने वाले हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। janmashtami पर कृष्ण जी के भोग के लिए कुछ लोग आटे की Panjiri बनाते हैं तो कुछ लोग धनिए की Panjiri बनाते हैं। धनिए की Panjiri की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, इसलिए आज मैं आटे की Panjiri बनाने वाली हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूँ शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई या पैन रखेंगे जिसमें हम Panjiri के लिए आटा भूनेंगे। अब इसमें हम एक चौथाई कप के करीब शुद्ध घी डालेंगे। क्योंकि हम Panjiri प्रसाद के लिए बना रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर शुद्ध घी का ही इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही घी हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक कप के करीब आटा। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इस तरीके से चलाते हुए हमें आटे को भूनना है। जैसे जैसे आप इसे चलाते जाएंगे घी आटे में अच्छे से मिलता चला जाएगा। अच्छा, आटा भूनते टाइम आपको ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए। अगर गैस की फ्लेम तेज हुई तो आटा जल सकता है। इस तरीके से लगातार चलाते हुए हमें पूरे आटे को अच्छे से भूनना है। जब हम Panjiri के लिए धीमी आंच पर आटे को भूनते हैं तो आटे का कच्चापन पूरी तरह से निकल जाता है, जिससे कि Panjiri काफ़ी टेस्टी बनती है। और आटे को भूनने में पूरा पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लग सकता है। जैसे जैसे हमारा आटा भुनना शुरू होगा उसमें से हल्की हल्की खुशबू आना शुरू हो जाएगी और आटे का कलर पहले से चेंज होने लगेगा। यहाँ पर आटे को भूनते हुए बारह मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप के करीब मखाने। मखाने को मैंने चार भागों में तोड़ लिया है, आप चाहो तो इसमें साबुत भी डाल सकते हो। अब हम मखाने को भी इसी में भूनते जाएंगे, जिससे आटा और मखाना एक साथ भुनकर तैयार हो जाएगा। हमें अलग से मखाने नहीं भूनने पड़ेंगे। हम Panjiri में जो भी ड्राई फ्रूट्स डालने वाले हैं उन्हें इसी तरीके से भूनकर डालेंगे, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अब यहाँ पर हमें तीन चार मिनट हो चुके हैं मखाने को आटे के साथ भूनते भूनते। अब हम इसमें डालेंगे छः सात कटे हुए बादाम और छः सात कटे हुए काजू और दो चम्मच के करीब ग्रेट किया हुआ नारियल। अब दो मिनट के लिए इन सब चीज़ों को और भूनेंगे, जिससे कि हमारे ये ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से भुन जाएंगे। Panjiri बनाते समय जो भी मेवा आपको डालनी है आप डाल सकते हैं या फिर इसके बिना भी इसे बना सकते हैं। आटे में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और आटे का कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, यानी आटा भुनकर तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे।
गैस से नीचे उतारने के बाद भी हम इस तरीके से इसे चलाते हुए ठंडा करेंगे, जिससे कि ये नीचे से लगे नहीं। जब ये इतनी ठंडी हो जाए कि आप इसे अच्छे से हाथ लगा सको, तब हम इसमें तीन चौथाई कप के करीब बूरा डाल देंगे। आप यहाँ पर बूरे की जगह पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। janmashtami पर कृष्ण जी को Panjiri का भोग लगाया जाता है। कहीं पर आटे की Panjiri का भोग लगाते हैं और कहीं पर धनिए की Panjiri का। आज हमने आटे की Panjiri बनाई है। अगर आपको धनिए की Panjiri की रेसिपी चाहिए तो वो मेरे चैनल पर पहले से ही डली हुई है। और ये देखिए, Panjiri में बूरा अच्छे से मिल चुका है। और ये लीजिए, आटे की Panjiri बनकर एकदम तैयार है। बस भोग लगाने से पहले इसमें तुलसी के पत्ते डालना ना भूलें। एक बार आप इस Panjiri की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। इस janmashtami पर आप इस Panjiri को बनाकर कृष्ण जी का भोग लगाएं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.